Redmi 4 Incoming Call Wallpaper Setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube Channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने फ़ोन पे इनकमिंग कॉल वॉलपेपर सेट कैसे कर सकते हैं। मान लीजिए दोस्तों आपको कोई फ़ोन करते हैं, तो अगर वो कोई भी आपको फ़ोन करते हैं तो दोस्तों क्या होता है, आपको एक सिंपल सा ही स्क्रीन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। लेकिन अगर आप इनकमिंग कॉल वॉलपेपर सेट करते हैं तो आपको अलग तरीके का वॉलपेपर सामने देखने को मिल जाते हैं जब भी आपको कोई कॉल करते हैं, ठीक है। तो अगर आपको भी ये सेटिंग सेट करना है तो आज के इस वीडियो को देखिए और फॉलो कीजिए प्रोसेस को, ठीक है। तो चलिए वीडियो को देर ना करते हुए शुरू करते हैं और देखते हैं कैसे हम ये चीज़ कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले जाके चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेना। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको उसी का लिंक मिल जाएगा। तो चलिए आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले तो आपको करना क्या है, तो उसके लिए दोस्तों आपको जाना है आपको आ, अपने कंटेक्ट्स के अंदर पे, ठीक है। तो कंटेक्ट्स पे जाने के बाद दोस्तों आपको कोई नंबर सेलेक्ट करना है। तो सिम कंटेक्ट्स पे दोस्तों आप ये काम नहीं कर सकते, ठीक है। तो मैं यहाँ पर कोई एक नंबर जो है उसको सेट कर लेता हूँ। तो बस यहाँ पर दोस्तों कोई नंबर मैं इस तरीके से सेट करता हूँ और न्यू कंटेक्ट पर क्लिक करके यहाँ पर एक नंबर बना लेता हूँ। तो जैसे कि आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर मैंने नंबर सेट कर दिया है। अभी दोस्तों मैं इसको बैक कर देता हूँ और कंटेक्ट्स पर जाता हूँ। कंटेक्ट्स पर जाने के बाद दोस्तों मैंने वाई के नाम से सेट किया था, तो ये रहा। तो इसमें जाके आपको करना क्या है, इसके ये जो प्रोफाइल है उसमें क्लिक करना है। उसके बाद आपको मिलेगा चूज़ फ़ोटो फ्रॉम गैलरी। अभी दोस्तों यहाँ पर आपको कोई एक फ़ोटो सेलेक्ट कर लेना है, जैसे कि यहाँ से ये वाला पिक्चर, ठीक है, ओके कर देते हैं। तो अभी दोस्तों जब भी आपको ये बंदा कॉल करेगा तो आपकी स्क्रीन पर हमेशा इसका जो यहाँ पर फ़ोटो आपने सेट किया है वही शो करेगा, ठीक है। लेकिन एक नंबर के लिए एक फ़ोटो आप यूज़ कर सकते हैं। और दोस्तों ये काम आप सिम कंटेक्ट्स पे नहीं कर सकते। अगर सिम पे कोई भी कंटेक्ट है तो उनको मूव कर लीजिए अपने जीमेल या फिर अपने एमआई अकाउंट पर, ठीक है। तो इससे क्या होगा, आप वॉलपेपर जो है इनकमिंग कॉल के लिए सेट कर पाओगे, ठीक है। तो इनकमिंग कॉल वॉलपेपर आप एक ही बार में चेंज नहीं कर सकते। आपको सभी कॉन्टैक्ट्स के लिए, सभी यहाँ पर जो है क्या करना होगा, उसका प्रोफाइल सेट करना होगा, ठीक है। यानी कि उस कंटेक्ट के अंदर पे आपको फ़ोटो डालना होगा, तभी आपको मिलेगा Incoming Call Wallpaper और इस तरीके से ये काम किया जाते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये था Incoming Call Wallpaper Setting. उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ गया होगा कैसे ये चीज़ काम करते हैं, कैसे आपको आ, सेट करना है। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.